हेलो एंड welcome दोस्तों, कैसे हो आप सब? उम्मीद करते काफ़ी अच्छे होंगे। Ganga T ten cricket cup का यह मैच कवर करें फारूखाबाद सिकंदर वर्सेस कयामगंज रॉयल्स के बीच में। इस टी टेन का एक और बेहतरीन मुकाबला कवर कर रहे हैं। दोस्तों, इस वीडियो में जानेंगे क्या कुछ टीम कॉम्बिनेशन हमारी स्मॉली की रहेंगी और क्या कुछ हमारे ग्रैंड लीग के इंपॉर्टेंट प्लेयर्स रहेंगे। और हमने दोनों ही टीमों की ओर से काफ़ी रिसर्च करने पर कुछ ऐसे भी ट्रंप प्लेयर्स इस मैच में आप सभी को देखने को मिलेंगे जो स्मॉली के साथ साथ मिनी जीएल और ग्रैंड लीग्स भी विन करा कर देंगे। और दोस्तों, साथ ही जानेंगे दोनों ही टीमों में कौन से वे प्लेयर्स रहेंगे जो आज के इस मैच में आप सभी को बैटिंग से स्कोर करके देंगे और कौन से वे प्लेयर्स रहेंगे जो बॉलिंग बैटिंग दोनों से ही आपको बेहतरीन से बेहतरीन प्रॉफिट निकाल कर दे। और साथ ही जो हमारे कैप्टन एंड वाइस कप्तान के लिए इंपॉर्टेंट प्लेयर्स रहेंगे हम उनके बारे में भी डिटेल्स में डिस्कस करेंगे। तो इस वीडियो को बिना स्किप किए एंड तक देखना ताकि आप इस मैच से जुड़ी ए टू जेड सारी इन्फॉर्मेशन के बारे में जानो। और दोस्तों, सबसे पहले जो लोग भी अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हो तो फिर हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन और सॉरी दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब जो लोग भी नहीं किए कर लेना, क्योंकि आप सभी लोगों का प्यार और समर्थन मिलता रहता है तो इससे बहुत ही अच्छा लगता है। तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। और अभी हम दोस्तों चलते हैं प्ले प्रेडिक्शन के बारे में डिटेल्स में कवर करते हैं। और सबसे पहले तो आप सभी लोगों को हमारे टेलीग्राम से जुड़ जाना है, क्योंकि आफ्टर लाइनअप बैटिंग ऑर्डर के बाद कुछ भी अगर हमारी टीम में चेंजेस होते हैं तो सारे फर्दर अपडेट्स इसी टेलीग्राम पे देंगे। और यहाँ पर जुड़ने के लिए किसी को भी सर्च नहीं करना है, जो वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नीचे हमने आपको लिंक दिए हैं उसी लिंक पर क्लिक करोगे ना डायरेक्टली हमारे रियल टेलीग्राम पे ही जुड़ोगे। और दोस्तों हमारे ही नाम से तो आफ्टर लाइन बैटिंग ऑर्डर के बाद कुछ भी अगर हमारी टीम में अपडेट्स होते हैं तो उसके सारी फर्दर अपडेट्स इसी टेलीग्राम पे देंगे। और यहाँ पर जुड़ने के लिए किसी को भी सर्च नहीं करना, डिस्क्रिप्शन के लिंक से जुड़ जाना। और मैच के टाइम सिर्फ लास्ट के मिनटों में आप सभी को एक्टिव रहना ताकि आने वाले सारे अपडेट्स इन्फॉर्मेशन आपको इसी टेलीग्राम पे देते रहेंगे। तो जुड़ना ज़रूर दोस्तों। और अभी हम चलते हैं प्लेयर प्रिडिक्शन के बारे में डिटेल्स में कवर कर लेते हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि मैच इन्फॉर्मेशन के बारे में। F S I versus K R के बीच में दोस्तों ये Ganga T twenty T ten cricket का ये मैच होगा जो कि तेईसवां सीरीज का मुकाबला है। एक पैंतालीस पर ये मुकाबला स्टार्ट होता हुआ देखने को मिलेंगे। इनका सेम वेन्यू है ब्रह्मादत्त द्विवेदी स्टेडियम पर मैच देखने को मिलेंगे, जिनकी एवरेज स्कोर आपको अस्सी से एक सौ दस या फिर एक सौ बीस के बीच में स्कोर बनते हुए दिखेंगे आपको। हमारे टेलीग्राम से भी जुड़ना काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा, क्योंकि आफ्टर लाइनअप के बाद जो भी मेरी फाइनल टीम होंगी इसी टेलीग्राम पर मिलेंगी, या फिर इनकी और कैप्टन वाइस कैप्टन में चेंजेस होते हैं, ऑफिशियली playing eleven batting order में कुछ भी अगर हमारे टीम अपडेट्स होता है तो सारे अपडेट्स इसी टेलीग्राम पे देंगे। सर्च नहीं करना, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नीचे आपको लिंक मिलेगा, उसी के थ्रू जुड़ जाना है। पिच एक तरह से बैटिंग फ्रेंडली है, जहाँ पे बैट्समैन का रोल अच्छा खासा ही आपको देखने को मिलेंगे। और वेन्यू स्कोरिंग जिनका पैटर्न है, बैटिंग फर्स्ट करने वाली टीम ने इस वेन्यू पे दस बार विन की है, बॉल फर्स्ट करने वाली टीम भी नौ बार विन करके आ रही है। और हम सबसे पहले बात करेंगे फारूखाबाद सिकंदर के जो टीम है ना, इनकी possible playing eleven with batting order play status के बारे में। इनकी टीम ने अपने रिसेंट के पाँच मैचों में एक विन और चार लॉस करके आ रही है। तो आप इनकी ही टीम की ओर से तो इनकी टीम की ओर से शुभ नजर आएंगे दोस्तों। लेफ्ट हैंडेड बैट्समैन है, टीम की ओर से ओपनिंग बैटिंग बॉलिंग दोनों ही करवाते हैं। अभी रिसेंट के मैचों में देखो तो उनसठ का स्कोर दो विकेट है, जहाँ पे दो ओवर के बॉलिंग का इससे पहले एक रन का स्कोर था। उसके बाद सैंतीस का स्कोर जीरो विकेट, बीस और तेईस का स्कोर है। हालांकि पार्ट टाइम बॉलर किसी किसी मैच में बॉलिंग करा लेंगे, पर लास्ट के मैचों में आउटस्टैंडिंग परफॉर्मेंस, इससे पहले भी इन्होंने कोशिश बॉलिंग से किया था पर इनको विकेट्स मिले नहीं थे, फिर भी ये बैटिंग बॉलिंग करा रहे हैं ओपनिंग टीम के प्लेयर से, तो इनको हम यहाँ से अपने टीम में लेकर चलेंगे। और आप इन्हें ग्रैंड लीग्स और मिनी जीएल के टीम में भी कैप्टन वाइस कप्तान ट्राई करके जाना। सुभांशु की बात करें दोस्तों तो left hander batsman, left में फास्ट बॉलिंग करवाते हैं। टीम के मेन ऑलराउंडर पहले ही मैच में इन्होंने चार रन का स्कोर, चौदह रन का स्कोर करके वन विकेट निकाले, दो ओवर के बॉलिंग था। इससे पहले भी इन्होंने अट्ठाईस का स्कोर वन विकेट, लास्ट के मैचों में इकतीस का स्कोर करके जीरो विकेट। एक चीज़ नोटिस करोगे तो ये बॉलिंग और बैटिंग दोनों ही करा रहे हैं और इनकी फॉर्म बॉलिंग और बैटिंग दोनों से ही काफ़ी बढ़िया टच में भी चल रहे हैं, तो इनको यहाँ से अपने टीम में लेकर चलेंगे। और आप चाहो तो कैप्टन या वाइस कप्तान इस बॉलिंग में भी कर सकते हो और मिनी जीएल ग्रैंड लीग के टीम्स वगैरह में भी ट्राई कीजिएगा। इस मैच के वन ऑफ the best option रहेंगे। उसके बाद यहाँ पर अंकित नजर आएंगे टीम के, ये भी मेन ऑलराउंडर है दोस्तों, लेफ्ट हैंडर बैट्समैन। लास्ट के मैचों में सात का स्कोर, एक विकेट, दो ओवर के बॉलिंग था। इससे पहले भी इन्होंने अट्ठाईस का स्कोर करके दो विकेटें निकाल गए, सॉरी दो बार बॉलिंग पर इनकी विकेट्स मिले नहीं, पर यह बॉलिंग बैटिंग आ रहे तो टीम के हमारे सेफ ऑलराउंडर रहेंगे। यहाँ से इनको भी एज अ प्लेयर हम पिक करके जाएंगे, रविंद्रन को भी रखेंगे। टीम के ये मेन ऑलराउंडर दोस्तों रिसेंट के मुकाबले भले ही फ्लॉप गए थे, पर इससे पहले आठ का स्कोर वन विकेट, तेरह का स्कोर वन विकेट, दो ओवर के बॉलिंग हर एक मैचों में करा कर दे रहे, तो यहाँ से इनके साथ भी जाएंगे। दुबे का भी जो फॉर्म है ना, left hander batsman, left arm spin bowling, last के मैचों में दस का स्कोर, एक विकेट, दो ओवर के बॉलिंग था। इससे पहले भी इन्होंने हर एक मैच में बॉलिंग और बैटिंग करा कर दे रहे। तो जो इस टीम के पास मेन ऑलराउंडर रहेंगे हम यहाँ से उनको प्रीफर करेंगे। तो हमारे टीम में वो आपको टॉप के जो चार से पाँच नंबर तक प्लेयर दिख रहे हैं ना, ये सारे ही अपने टीम में लेकर चलेंगे और ग्रैंड लीग की टीम्स में एक एक करके कैप्टन या वाइस कप्तान ट्राई करना। उसके बाद दोस्तों और सचिन की बात करते हैं तो रिसेंट के मुकाबले एक बीस जीरो पाँच और सात का स्कोर है। बैटिंग ऑर्डर भी काफ़ी नीचे इनसे देखने को मिले। अंजू को भी नहीं रखेंगे, ग्रैंड लीग के सेफ रहेंगे। शिवम मरवा भी एज आउट ऑफ फॉर्म, पूरी तरह से ये ग्रैंड लीग के सेफ रहने वाले। अब यहाँ पर सबियान सबको देखने को मिलेंगे। लास्ट के मुकाबले ना तो बैटिंग ना तो बॉलिंग कराए, हालांकि स्टार्टिंग फॉर्म में उन्नीस का स्कोर, एक विकेट, एक ओवर के बॉलिंग था। इससे पहले भी इन्होंने तिरपन का स्कोर करके दो विकेटें निकाल चुके हैं, पर रिसेंट के दो मैच से ये फ्लॉप जा रहे हैं। डिफरेंशियल ऑप्शन से रिस्क लेना हो तो अपनी टीम में ज़रूर से पिक कीजिएगा। रिया अली से आउट ऑफ फॉर्म ग्रैंड लीग के टीम से रखते हैं और यहाँ से महेंद्रन को भी जीएल के टीम में ही पिक करेंगे। अब लास्ट के मैचेस तीन खेले पर तीनों ही मुकाबले में ना तो इनको बैटिंग मिला ना तो बॉलिंग मिला, तो इनको रखने से हमें कुछ नहीं प्रॉफिट वगैरह होगा, फिलहाल ड्रॉप करके जाएंगे। बेंच प्लेयर से भी देखो जो भी प्लेयर यहाँ से खेलेंगे ना, इनकी सारे अपडेट्स इन्फॉर्मेशन आपको ऑफिशियली हमारे रियल टेलीग्राम पे आप सभी को देते रहेंगे। और यहाँ पर जुड़ने के लिए किसी को भी सर्च नहीं करना, वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नीचे हमने आपको लिंक दे दिए हैं और उसी के थ्रू हमारे टेलीग्राम पे आप सभी को जुड़ जाना, तो जुड़ना ज़रूर। अब यहाँ पे बात करते हैं जो के आर की टीम है ना, देखोगे तो इनकी टीम में रिसेंट के पाँच मैचों में तीन विन और दो लॉस करके आ रही है और थोड़ी सी स्ट्रॉन्ग टीम है इनकी। यहाँ पर दिव्यांशु अत्री नजर आएंगे जो टीम की ओर से आपको ओपनिंग बैटिंग बॉलिंग कराते हुए देखने को मिलेंगे, पर बैटिंग से जो फॉर्म है वो ठीक ठाक है। लास्ट के मैचों में सत्ताईस रन, इससे पहले पाँच का स्कोर, एक विकेट, दो ओवर के बॉलिंग था, आठ पैंतालीस और इकतीस का स्कोर। ये आपको ओपनिंग बॉलिंग बॉलिंग पार्ट टाइम कराते हैं, पर बैटिंग से जो औसत है तीस या फिर चालीस प्लस स्कोर देखने को मिलेंगे और यहाँ से एज प्लेयर हम इनको पिक करके जाएंगे। और यहाँ पर जो मिंटू नजर आएंगे तो लास्ट के मुकाबले में सत्ताईस का स्कोर करके वन विकेट निकाले, दो ओवर के बॉलिंग। हालांकि ये पार्ट टाइम बॉलर है और मिंटू इससे पहले के दो मुकाबले ऑलरेडी ये फ्लॉप जा चुके हैं, तो हम इनको रिस्क लेंगे नहीं। जो भी फॉर्म है बॉलिंग से ही चल रहे हैं, तो इनको अभी आप जीएल के टीम में ही रखो। सोलंकी की बात करें दोस्तों तो ये आपके लिए इंपॉर्टेंट ऑप्शन है, क्योंकि अखिलेश जिस तरह से मुकाबले खेले ना अपने पहले मैचों में दो विकेट, उसके बाद इन्होंने पाँच का स्कोर जीरो विकेट, अंठावन का स्कोर जीरो विकेट, दो ओवर कंप्लीटली आपको बॉलिंग करा रहे हैं, तो इस मैच के वन ऑफ the best option रहेंगे। तो यहाँ से अभी इनको अभी प्लेयर हम पिक करके जाने वाले हैं। बाकी ऋषभ की बात करते हैं, लास्ट के मैचों में सोलह रन का स्कोर करके वन विकेट, और ये भी हमारे टीम के मेन ऑलराउंडर, इनका एक मैचेस काफ़ी बेहतरीन गया था जहाँ पर इन्होंने चार विकेटें निकाले, तो इनको यहाँ से टीम में लेकर चलेगा और मिनी जीएल ग्रैंड लीग के टीम्स वगैरह में कैप्टन है वाइस कप्तान भी कर सकते हो। Vivek is out of form है, पर इन्होंने अपने लास्ट के मैचों में एक विकेट है, उससे पहले के दो मुकाबले रिसेंटली ये फ्लॉप गए थे, फिर भी इनको अभी आप ग्रैंड लीग के टीम्स में रखो। सीवन इस मैच के लिए इंपॉर्टेंट ऑप्शन रह सकते हैं, क्योंकि ये टीम के एक सेफ बॉलिंग है, दो ओवर कंप्लीटली डेथ के बॉलिंग कराते हैं। लास्ट के मैचों में तीन विकेटें, इससे पहले दो विकेटें थे, तो एक अच्छे खासे विकेट टेकर्स ही हैं, तो यहाँ से इनको चाहो तो टीम में ट्राई कर सकते हो। अंकित की थोड़ी बैटिंग ऑर्डर नीचे है, आप देखोगे तो इनकी बैटिंग ऑर्डर में चेंजेस होते रहते हैं। तो कभी कभार इन्होंने वन डाउन स्कोर किया जहाँ पे अंठावन का स्कोर था, चौंसठ का भी स्कोर देखने को मिला। बाकी के लास्ट के मैचों में जहाँ पे छः रन का स्कोर किया, बैटिंग उनको काफ़ी नीचे मिला, तो इनकी बैटिंग ऑर्डर में चेंजेस होते रहते हैं। तो आप अंकित या फिर सुबेद चौधरी, इनका भी पहला मैच अठहत्तर, उसके बाद दूसरे में इक्यावन का स्कोर था और उसके बाद ये फ्लॉप रहे थे। तो इन दोनों में से किसी एक प्लेयर्स को अपने टीम में ज़रूर से सिलेक्ट कीजिएगा। हिमांशु अग्रवाल बिल्कुल भी आउट ऑफ फॉर्म दोस्तों, इनकी टीम अगर फर्स्ट में बॉलिंग कराती है तो रखो, क्योंकि लास्ट के मुकाबले ना तो बैटिंग कराए ना तो बॉलिंग। हालांकि इससे पहले इन्होंने तेईस का स्कोर वन विकेट, सैंतीस का स्कोर वन विकेट, जीरो विकेट, उसके बाद इन्होंने एक विकेट निकाला। तो रिस्क ले पा रहे हो तो ही टीम में रखना, वरना आप इन्हें ड्रॉप कर सकते हो। Prashant Chaudhary out of form है, बिल्कुल भी यहाँ पर ना तो स्मॉलिंग में रखेंगे ना तो इनको ग्रैंड लीग की टीम्स में फिलहाल ड्रॉप करेंगे। और राज चौहान को भी हम आउट ऑफ फॉर्म ही है, हालांकि किसी किसी मैच में एक बड़ा स्कोर इनसा देखने को मिला और ज़्यादातर इस मैच में इन्वेस्टमेंट कीजिएगा तो स्मॉलिंग में ही रखिएगा। अभी यहाँ से हम किसी को नहीं रखेंगे। इनकी भी दोस्तों बेंच वेंच प्लेयर से जो भी प्लेयर खेलेंगे ना, सारे अपडेट्स इन्फॉर्मेशन आपको ऑफिशियली हमारे रियल टेलीग्राम पे आप सभी को मिलेगा। टेलीग्राम से जुड़ने के लिए सर्च नहीं करना, वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नीचे हमने जो लिंक दिए हैं उसी लिंक के थ्रू हमारे टेलीग्राम पे जुड़ जाइएगा। और अभी दोस्तों हम चलते हैं अपनी टीम कॉम्बिनेशन के बारे में बात कर लेते हैं। तो ये हमारी टीम है, पूरी तरह से डिफ़ॉल्ट टीम है, क्योंकि आपको देखने में कुछ अजीब लगेगा टीम कॉम्बिनेशन में, कहाँ पे जहाँ पे हमने छः बैट्समैन को प्रेफर किया और बैट्समैन नहीं है, आपको बॉलिंग बैटिंग करा कर दे रहे हैं। तो ऐसे ऑलराउंडर हमारे पास सबसे ज़्यादा भरे पड़े हुए। तो ये टीम कुछ इस तरह से प्रीव्यू आपको देखने को मिलेंगे, जहाँ पे हमने छः और पाँच ऑप्शंस के साथ जा रहे हैं। बाकी इसमें इन्वेस्टमेंट आपको ड्रीम पे ही रखना है और ज़्यादातर आप कोशिश करना कि स्मॉल लीग में इन्वेस्टमेंट करो। अब कैप्टन और वाइस कैप्टन को लेकर आपके पास बहुत सारे कन्फ्यूजन नजर आएंगे।
तो कैप्टन की जो सिलेक्शन हमारे पास लोग ही रहेंगे, जो ऑलमोस्ट नौ परसेंट लोगों ने कैप्टनसी दे रखा है, वाइस कप्तान भी हमारे पास सेफ रहेंगे और सेफ टीम के साथ इन्वेस्टमेंट। बाकी जो चीज़ें चेंजेस करना चाहो अपने रिस्क बेसिस पे खुद की टीम अपडेट्स करना, पर मेरे फाइनल टीम के लिए टेलीग्राम पे एक्टिव रहना, क्योंकि कैप्टन वाइस कप्तान हमारे चेंजेस हो सकते हैं और अपडेट्स केवल आपको हमारे टेलीग्राम पे मिलेंगे। जुड़ने के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो लिंक दिए हैं उसी के थ्रू ही जुड़िएगा। और अभी दोस्तों हम मिलते हैं अगले वीडियोस में किसी नेक्स्ट मैचेस की प्रेडिक्शन के साथ। टेलीग्राम से जुड़ना मत भूलना, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नीचे आपको लिंक मिलेगा।